देव से देश की बात की थी, राम से राष्ट्र की बात की थी, साथियों अयोध्या में प्राण प्रतिष्णा के अवसर ने देश के करोणों लोगों को मनों एक सुत्र में बांद दिया है, सबकी भावना एक, सबकी भक्ती एक, सबकी बातों में राम, सबके रदय में राम, देश के अनेकों लोगों ने इस दवरान राम भजन गाकर स्री राम के चर्णों में समर्पिप किया, बाई शाम को पूरे देश ने राम जोती जड़ाई, दिवाली मनाई, इस दवरान देश ने सामुहिक्ता की शक्ती देखी, जो विक्सिद भारत के हमारे संकल्पों का भी बहुत बड़ा आधार है, मैंने देश के लोगों से अग्र किया था, कि मकर संक्रांती से 22 जनवरी तक सच्छता का अभ्यान चलाया जाए, मुझे अच्छा लगा कि लाखों लोगों ने स्रद्धावाव से जुड़कर अपने ख्षेत्र के धार्मिक स्थलों की सापसफाई की, मुझे कितने ही लोगों ने इस से जुड़ी तस्विरे बेजी हैं, वीडियो बेजे हैं, ये भावना रुकनी नहीं चाहिए, ये अभ्यान रुकना नहीं चाहिए, सामोहिक ताकि यही शक्ती हमारे देश को सफलता की नई उचाई पर पहुचाएगी, मेरे प्यारे देश्वासियों, इस बार 26 जन्वरी की परेड बहुत ही अधभूत रही, लेकिन सबसे ज़्यादा चर्चा परेड में विमेन पावर को देख कर हुई, जब करतव्य पर्त पर केंद्रिय सुरक्षा बनों और दिल्ली पुलिस की महिला टुकडियों ने कदम ताल सुरु किया, तो सभी गर्व से भर उठे, महिला बेंड का मार देखकर, उनका जबर्देस तालमिल देखकर, देश विदेश में लोग जूम उठे, इस बार परेड में मार्च करने वाले 20 दस्तों में से, 11 दस्ते महिलाओं के ही थे, हमने देखा कि जांकी निकली, उसमें भी सभी महिला कलाकारी थी, जो सांस्कृतिक कारकम ही है, उसमें भी करीब डेड हजार बेटियों ने हिस्सा लिया था, कई महिला कलाकार, संक, नादस्वरम और नागदा जैसे भारतिय संगीत बाद्ययंत्र बजा रही थी, डियारडियों ने जो जांकी निकाली, उसने भी सभी का ध्यान खीचा, उसमें दिखाया गया कि कैसे नारी शक्ती, जल, थल, नव, साइबर और स्पेस हर शेत्र में देश की सुरक्षा कर रही है, 21 सदी का भारत ऐसे ही विमेन लेट डेवलोप्मेंट के मंत्र के साथ आगे बढ़ रहा है, साथियों, आपने कुछ दिन पहले ही अरजुन एवर्ड समारों को भी देखा होगा, इसमें राष्ट्पती भवन में देश के कई होनहार खिलाडियों और एथलिटों को सम्मानित किया गया है, यहां भी जिस एक बात ने लोगों का खुब ध्यान खीचा, वो थी अरजुन पुरसकार पाने वाली बेटिया और उनकी लाइब जर्नी से, इसमार तेरा विमन एटलिट्स को अरजुन एवोर्ड से सम्मानित किया गया है, इन विमन एटलिट्स ने अनेकों बड़े टोर्नामेंटों में हिस्सा लिया और भारत का पर्चम लहराया, शारिरिक चुनोतियां आर्थिक चुनोतियां इन साहसी और टैलेंटेड खिलाडियों के आगे टिक नहीं पाई बदलते हुए भारत में हर छेत्रे में हमारी बेटियां देश की महलाएं कमाल करके दिखा रही है एक और छेत्र है जहां महलाओं ने अपना पर्चम लहराया है वो है सिल्फ हेल्फ ग्रूप आज विमन सिल्फ हेल्फ ग्रूप की देश में संख्या भी बड़ी है और उनके काम करने के दाइरे का भी बहुत विस्तार हुआ है वो दिन दूर नहीं जब आपको गाउं गाउं में खेतों में नमो ड्रोन दीदियां ड्रोन के माद्यम से खेती में मदद करती हुई दिखाई देगी मुझे यूपी के बहराइच में स्थानिये चीजों के उप्योग से बायो फर्टिलाइजर और बायो पेस्टिसाइड तैयार करने वाली महिलाओं के बारे में पता चला सेल्फ हेल्फ गुरुप से जुड़ी निविया बेगंपूर गाउं की महला है काय के गोबर नीम की पत्तियां और कई तरह के आउसदिय पौधों को मिलाकर बायो फर्टिलाइजर तैयार करती है इसी तरह ये महला है अद्रक लसून प्याज और मिर्च का पेस्ट बनाकर और्गेनिक पेस्टिसाइड भी त्यार करती है इन महलाओंने मिलकर उन्नती जैविक इकाई नाम का एक संगठन बनाया है ये संगठन बायो फ्रोर्स को त्यार करने में इन महलाओं की मदद करता है इनके दारा बनाए गए बायो फर्टिलाइजर और बायो पेस्टिसाइड्स की मांग भी लगातार बढ़ रही है आज आसपास के गाउं के 6,000 से ज़्यादा किसान इनसे बायो प्रोडक्त खरीद रहे हैं इससे सेल्फ हिल्फ ग्रूप से जुड़ी इन महलाओं की आयबड़ी है और उनकी आर्थिक स्थिती भी बहतर हुई है मेरे प्यारे देशवासियों मन की बात में हम ऐसे देशवासियों के प्रयासों को सामने लाते हैं जो निश्वार्थ भावना के साथ समाज को देश को ससक्त करने का काम कर रहे हैं ऐसे में तिन दिन पहले जब देश ने पद्म पुरसकारों का एलान किया है तो मन की बात में ऐसे लोगों की चर्चा स्वाभाविक है इस बार भी ऐसे अनेकों देश समाजियों को पद्म सम्मन दिया गया है जिनोंने जमीन से जूड कर समाज में बड़े बड़े बड़लाव लाने का काम किया है इन इंस्पाइरिंग लोगों की जीवन यात्रा के बारे में जानने को लेकर देश भर में बहुत उत्सुकता दिखी है मिडिया की हेडलाइन से दूर अकबारों के फ्रंट पेज से दूर ये लोग बिना किसी लाइम लाइट के समाज सेवा में जुटे थे हमें इन लोगों के बारे में पहले शाहिद कुछ देखने सुनने को मिला है लेकिन अब मुझे खुशी है कि पदम सम्मान गोसित होने के बाद ऐसे लोगों की हर तरफ चर्चा हो रही है लोग उनके बारे में जादा से जादा जानने के लिए उत्सुक है पद्मपुरसकार पाने वाले ये अधिकतर लोग अपने अपने क्षेत्र में काफी अनूठे काम कर रहे हैं जैसे कोई एमिलन्स सर्वीस मोहिया करवा रहा है तो कोई बे सहारों के लिए सीर पर छत का इंतिजाम कर रहा है कुछ ऐसे भी हैं जो हजारों पैड लगा कर प्रकृति सवरक्षन के प्रहासों में जूटे हैं एक ऐसे भी हैं जिनोंने चावल की 650 से अधिक किस्मों के सवरक्षन का काम किया है एक ऐसे भी हैं जो ड्रग्स और सराब की लट की रोगठाम के लिए समाज में जागरूपता फहला रहे हैं कई लोग तो सेल्फ हेल्फ ग्रूप विशेश कर नारी शक्ति के अभ्यान से लोगों को जोडने में जुटे हैं देश वाज्यों में इस बात को लेकर भी बहुत प्रसंदता है कि सम्मान पाने वालों में तीस महिलाएं हैं ये महिलाएं जमिनी स्तर पर अपने कारियों से समाज और देश को आगे ले जा रही हैं साथियों पद्म सम्मान पाने वालों में हर किसे का योगदान देश वाज्यों को प्रेरिक करने वाला है इस बार सम्मान पाने वालों में बड़ी संख्या उनलों को कि हैं जो सास्त्रिय नृत्य, सास्त्रिय संगीत, लोक नृत्य, थियेटर और बजन की दुनिया में देश का नाम रोशन कर रहे हैं, प्राकृत, मालवी और लंबाडी भाषा में बहुती शांदार काम करने वालों को भी ये सम्मान दिया गया है, विदेश के भी कई